उत्तर प्रदेश में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती मांग को लेकर के एक सितंबर को पीएनपी कार्यालय पर भारी संख्या में अभ्यर्थियों ने हो हंगामा किया और 35 लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। कल से ही मैं इस खबर का वेट कर रहा था कि किसी न्यूज़पेपर में ये प्रकाशित क्यों नहीं हो रहा है कि नई शिक्षक भर्ती पर सरकार कार्य कर रही है। उसी के अनुरूप दिनांक 2 सितंबर 2021 को दोपहर के दो बज के उनतालीस मिनट पर एक न्यूज़ प्रकाशित हुई। उत्तर प्रदेश में आ रही है एक लाख सरकारी नौकरियाँ, विधानसभा चुनाव से पहले योगी सरकार का बड़ा दांव। यहाँ पर बेसिक शिक्षा विभाग से संबंधित भी नौकरियों की बात की गई है। जब भी आप देखेंगे कि कोई भी धरना प्रदर्शन होता है या फिर अभ्यर्थियों के द्वारा हो हंगामा किया जाता है तो न्यूज़पेपर में ऐसे आर्टिकल प्रकाशित होने लगते हैं कि सरकार शिक्षक भर्ती से संबंधित कार्रवाई कर रही है। प्राथमिक शिक्षा विभाग में नई शिक्षक भर्ती को लेकर के सरकार के द्वारा खुले शब्दों में मना किए जाने के बाद से इस प्रकार से आर्टिकल प्रकाशित होने के बाद आप कम से कम ये कंफर्म हो सकते हैं कि इन न्यूज़ आर्टिकल पर आपको विश्वास नहीं करना है। दिनांक 1 सितंबर 2021 को धरना प्रदर्शन के बाद से आज 2 सितंबर 2021 को उसी धरने के बाद से आगे की कार्रवाई की गई और भारी संख्या में अभ्यर्थी पीएनपी कार्यालय पर उपस्थित थे। वहाँ से पीएनपी के सचिव के द्वारा क्या कुछ सूचना दी गई है, जिसमें नई शिक्षक भर्ती की बात हुई है, जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती की परीक्षा के बारे में बात हुई है, यूपी टेट की परीक्षा के बारे में बात हुई है, साथ ही ऐसे प्रशिक्षु डीएलएड में जिनकी तीन बार बैक लग चुकी है और मैक्सिमम अटेम्प्ट वो समाप्त कर चुके हैं तो उनका पेपर होगा या नहीं इसके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ डीएलएड 4th semester के लिए परीक्षा फॉर्म कब से भराए जाएंगे, इन सभी तमाम मुद्दों पर आज अभ्यर्थियों के द्वारा बात की गई है पीएनपी सचिव के द्वारा, तो अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा इन सभी खबरों के बारे में डिटेल में समझने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चलिए पूरे मुद्दे को शुरू से बात करते हैं। एक सितंबर को भारी संख्या में अभ्यर्थी पीएनपी कार्यालय पर उपस्थित थे, लेकिन पीएनपी के सचिव लखनऊ में किसी मीटिंग में उपस्थित होने की वजह से अभ्यर्थियों से नहीं मिल पाए और वो अभ्यर्थी सभी डीएम कार्यालय की तरफ कूच कर रहे थे पैदल मार्च करते हुए कि वहां पर घेराव किया जाएगा, जिसके बाद से पुलिस प्रशासन बल का प्रयोग करते हुए 35 से ज़्यादा अभ्यर्थियों को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि देर शाम इन सभी अभ्यर्थियों को छोड़ दिया गया था। उसके बाद से ही पुलिस प्रशासन ने उन सभी अभ्यर्थियों को ये आश्वासन दिया था कि पुलिस प्रशासन के निगरानी में आप सभी की पीएनपी सचिव से मुलाकात की जाएगी। उसी के क्रम में आज रिप्रेजेंटेटिव के एक ग्रुप की मुलाकात पीएनपी के सचिव से हुई है। अभ्यर्थियों ने सबसे पहले पीएनपी सचिव से ये पूछा कि सर, आपने यूपी टेट 2020 की परीक्षा के लिए 19 दिसंबर का प्रस्ताव बना करके भेजा हुआ है, उस पर क्या कुछ चल रहा है? तो उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा कि अभी तक शासन से मंजूरी नहीं मिली है, 19 दिसंबर को परीक्षा होना प्रस्तावित है, लेकिन तब जब शासन इसको मंजूरी दे देगा। अभ्यर्थियों ने यह पूछा कि अगर 19 दिसंबर में परीक्षा होती है तो फिर रिजल्ट घोषित होते होते जनवरी 2022 का समय आ चुका होगा। उस समय उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव 2022 को देखते हुए आचार संहिता लग चुकी होगी, तो क्या उसके बाद से नई शिक्षक भर्ती की संभावनाएं हैं?
उनके द्वारा अवगत ये कराया गया अभ्यर्थियों को कि उत्तर प्रदेश सरकार में या फिर बेसिक शिक्षा के अधिकारियों में नई शिक्षक भर्ती प्राथमिक स्तर को लेकर के कोई भी चर्चा विमर्श नहीं चल रही है। कहने का मतलब कि शिक्षक भर्ती की जो संभावना है वो बिल्कुल शून्य है। फिर अभ्यर्थियों ने ये कहा कि सर आपने जो दिसंबर में परीक्षा कराने का प्रस्ताव भेजा है उस परीक्षा को क्यों ना अक्टूबर में करा ली जाए, ताकि कम से कम ये रहे कि अभ्यर्थी शासन प्रशासन पर दबाव बना करके यूपी टेट के बाद नई शिक्षक भर्ती के लिए एक तरीके से आग्रह कर सकते हैं। तो अगर यूपी टेट ही नहीं होगी तो शिक्षक भर्ती की संभावनाएं तो शून्य होंगी ही। इस पर पीएनपी सचिव का स्पष्ट शब्दों में ये कहना है कि आपको भले ये लगता है कि पीएनपी के द्वारा प्रस्ताव भेजा गया है, लेकिन प्रस्ताव के लिए जो डेट डिसाइड होता है वो शासन प्रशासन के द्वारा ही पीएनपी को सजेस्ट किया जाता है। कहने का मतलब पीएनपी सचिव स्पष्ट शब्दों में ये कह रहे हैं कि शासन के द्वारा बताए गए डेट को ही पीएनपी ने प्रस्ताव बना करके भेजा है। मतलब पीएनपी सिर्फ एक मोहरा है यूपी टेट परीक्षा डिले कराने के लिए। इसके अलावा पीएनपी का कोई रोल नहीं है, वह सिर्फ एक परीक्षा कराने वाली संस्था है, जैसा कि पीएनपी सचिव का स्पष्ट शब्दों में कहना है। उन्होंने ये कहा कि 19 दिसंबर का जो डेट है वो बेसिक शिक्षा के अधिकारियों और शासन प्रशासन से जो तिथि उन्हें सजेस्ट की गई थी एक टाइम पीरियड में कि इस दिनांक से लेकर के इस दिनांक के बीच में कोई एक डेट प्रस्ताव बना करके भेजिए, बस उतना ही काम पीएनपी के नए सचिव के द्वारा किया गया है। इसमें उनका कोई रोल नहीं है दिसंबर में परीक्षा कराने का। ये सब कुछ शासन प्रशासन के दिशा निर्देशों के अनुसार ही नया प्रस्ताव 19 दिसंबर को भेजा गया था। वहीं शिक्षक भर्ती के बारे में पूछने पर उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा कि पीएनपी सिर्फ एक परीक्षा कराने वाली संस्था है, जो शासन प्रशासन एससीईआरटी की तरफ से ऑर्डर आता है सिर्फ उन्हीं के अनुरूप पीएनपी कार्रवाई करती है। तो आप लोग अगर शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं तो ये गलत जगह आप लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। शासन प्रशासन पर दबाव बनाना होगा तभी जाकर के शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। जूनियर एडेड भर्ती परीक्षा के बारे में अभ्यर्थियों के द्वारा पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि दिनांक 17 अक्टूबर 2021 का नया प्रस्ताव भेजा गया है। पहले 10 अक्टूबर का जो प्रस्ताव भेजा गया था उसमें कार्रवाई के लिए जो तिथि थी वो समाप्त होने की वजह से फिर से नया प्रस्ताव मांगा गया, जिस पर पीएनपी सचिव ने 17 अक्टूबर का प्रस्ताव बना करके भेजा है। लेकिन शासन प्रशासन के द्वारा ही प्रपोजल मांगे के जाने के बावजूद भी अभी तक शासन की उस पर मंजूरी नहीं मिल पाई है। हालांकि पीएनपी सचिव इस बार आश्वस्त कर रहे हैं कि 17 अक्टूबर वाले डेट को मंजूरी मिल सकती है। अब आते हैं डीएलएड में ऐसे प्रशिक्षु जिनका बैक पेपर क्लियर करने के लिए मैक्सिमम अटेम्प्ट जो तीन बार होता है वो समाप्त हो चुका है। इस प्रश्न पर पीएनपी सचिव का ये कहना था कि एससीईआरटी जो कुछ भी दिशा निर्देश देती है वह सिर्फ उन्हीं का पालन पीएनपी करती है। एससीईआरटी की तरफ से ऐसे अभ्यर्थियों का डेटा मांगा गया था जो कि तीन बार जिनकी बैक लग चुकी है। पीएनपी के सचिव के द्वारा डेटा फॉरवर्ड कर दिया गया है एससीईआरटी को और अगले सप्ताह एक मीटिंग होने वाली है एससीईआरटी में कि इन अभ्यर्थियों को क्या किया जाए। हालांकि एनसीटी की गाइडलाइंस के अनुसार ये है कि तीन बार अगर आपकी बैक लगती है तो वो सब्जेक्ट बैक सेमेस्टर बैक में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन पीएनपी एससीईआरटी इसके लिए भी राजी नहीं है। तो हो सकता है कि एससीईआरटी की बैठक में फिर से एनसीटी से एक बार सलाह मशवरा किया जा सकता है कि इन अभ्यर्थियों को किस प्रकार से ट्रीट किया जाए। लेकिन इसके लिए ज़रूरत यह है कि आप सब भारी संख्या में एससीईआरटी कार्यालय पर उपस्थित होकर के निदेशक एससीईआरटी को इसके संबंध में ज्ञापन दीजिए कि कम से कम एक बार मौका दिया जाए, क्योंकि जिस प्रकार से एनसीटी की गाइडलाइन ये कहती है कि जो सब्जेक्ट बैक है वो सेमेस्टर बैक में कन्वर्ट हो जाए, लेकिन पीएनपी एससीईआरटी आपको सेमेस्टर बैक में भी शामिल कराने को तैयार नहीं है। तो जितना ज़्यादा आप लोग का दबाव होगा उतना ही ज़्यादा वो दबाव में आएंगे और अगले सप्ताह जो मीटिंग होने वाली है हो सकता है कि आपके मुद्दे को उठाया ही ना जाए। लेकिन जब आपका दबाव रह, रहेगा तभी जाकर के उस मुद्दे पर बातचीत होगी और उस पर बीच के रास्ते पर कार्रवाई करने के लिए पीएनपी एससीईआरटी बाध्य होगी। अन्यथा की कंडीशन में अगर आप लोग ज्ञापन नहीं देंगे, वहां पर दबाव नहीं बनाएंगे, तो ऐसे हजारों की संख्या में अभ्यर्थी हैं जिनकी तीन बार मैक्सिमम अटेम्प्ट समाप्त हो चुका है और प्रथम से लेकर के तृतीय सेमेस्टर के अभ्यर्थियों के लिए उनका बैक पेपर का फॉर्म भी नहीं भराया गया है, ना तो डाइट भरी है और ना ही निजी डीलर संस्थान के माध्यम से भराए गए हैं। तो इन सभी अभ्यर्थियों का भविष्य, मतलब दो साल का जो इनका कोर्स था, पूरा समय भी बर्बाद हो जाएगा और पूरा पैसा भी बर्बाद हो जाएगा। तो आप लोग के पास समय है। पीएनपी सचिव का यही कहना है कि एससीईआरटी पर आप लोग ज्ञापन दीजिए निदेशक एससीईआरटी के नाम से, उनको अवगत कराइए कि हज़ारों की संख्या में ऐसे अभ्यर्थी प्रभावित हो रहे हैं और अगर बीच का रास्ता निकाला जाता है तो पीएनपी सचिव ने यह भी कहा है कि साइट को फिर से एक सप्ताह के अंदर ओपन करके आप सभी के बैक पेपर के फॉर्म भरवाए जा सकते हैं अगर एससीईआरटी उनको निर्देशित कर देती है। लेकिन अगर एससीईआरटी उनको नहीं कहेगी तो इन अभ्यर्थियों के बैक पेपर का परीक्षा का फॉर्म नहीं भराया जाएगा और आपका पूरा प्रशिक्षण का एक तरीके से समाप्त हो जाएगा और एनसीटी की जो गाइडलाइन कहती है वो भी एक तरीके से नहीं माना जा रहा है। डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा फॉर्म के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा कि हमारी पूरी तैयारी है 21, 22, 23 में 19 बैच के फ्रेश प्रशिक्षु और पहले के बैच के बैक फोर्थ सेमेस्टर परीक्षा कराने के संदर्भ में। परीक्षा का जो फॉर्म है वो बोले कि परीक्षा से एक सप्ताह पहले भी उनके द्वारा फॉर्म ओपन किया जा सकता है और फॉर्म भराया जा सकता है। आप लोग इसके लिए टेंशन ना लीजिए, वो उनकी जिम्मेदारी है और वो पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं। 21, 22, 23 में ही परीक्षा होना 100% तय है।
उन्नीस बाईस तृतीय सेमेस्टर प्रमोट की सारी कार्रवाई पीएनपी के द्वारा कंप्लीट कर ली गई है और चतुर्थ सेमेस्टर जिनके अभ्यर्थियों के पहले बैच के अभ्यर्थियों की बैक लगी थी और उन्होंने स्क्रूटनी का के लिए आवेदन किया था, उनके स्क्रूटनी की कापियों का मूल्यांकन तेजी से किया जा रहा है और बहुत ही जल्द स्क्रूटनी के रिजल्ट की घोषणा करने के बाद से चतुर्थ सेमेस्टर के आवेदन पीएनपी के द्वारा लिए जाने प्रारंभ कर दिए जाएंगे और इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो जाएगा। आप लोग तैयारी करते रहें। परीक्षा 21, 22, 23 सितंबर 2021 में होना 100% तय है पीएनपी के अनुसार। उम्मीद करता हूँ आप सभी का डाउट क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।